दादा कोलिवीरा विधान स्वा चुनाओं से आप लगातार तिसरी बार जीत कर जीत का हैट्रिक लगाये हैं और परचन बहुमत से आपने जीत दर्ज की है इसके लिए मैं हमारे कोलिवीरा की मर्दाताओं को, हमारे पार्टी के आराखमानों को और इंडिया गर्वंधन के हमारे लिगरों को मैं और आप मीडिया बंदू हूँ हूँ होगे मैं इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और बधाई की दिता हूँ सिम्डिका की जनता की पूर्व से मांग रही है कि आपको मंत्री ग्रूप में देखना चाहरा है इस बार आप इतने बहुत से जीते हैं क्या लगता है मंत्री का ताज आप में सजेगा मेरे लिए तो विधायक ही काफी है और बाकी रहे बाद पार्टी जो भी जिम्वारी जिन विधायकों को देती है हम लोग सब उसे नहीं बाते हैं चूंकि जनता ने जिन लोगों को विधायक चुनकर भेजा है तो सभी समतावान है और कई छेतर हैं काम अधूरे पड़े होए थे क्या इस बात पूरे हो पाएंगे निश्ची तोर से अधूरे काबों को पूरा करेंगे और रही बात हमारा में मकसद है जो नीती निधारन करना जो भी जनता के हीत में चाहे वो आर्थिक हीत में हो या सिक्षा या स्वास्त या आजवीका से जुड़े या गरीभी महंगाई से जुड़े नीतियों को लाना हमारा प्रात्पिकता है और जो ऐसी गलत नीतियां जिससे जनता परेशान होती है भय का महौल बनता है इसे गलत नीतियों को भी हमारा पहला दाइत्वा है आपकी रिकोर्ड तोड़ जीत से जनता में काफी हर्स का माहूल है आतिस बाजियां हो ये मिठाई ये बाटी जा रही है कोली वीरा की जनता क्या संदेश देंगे ये जीत सिर्फ कोली वीरा में पूरे जार्खंड में पूरे जार्खंड की जनता उत्साहित है और जिन्नीतियों को लेकर हमारी गडबंधन की सरकार ने जनकल्यानकारी योजनाओं के रूप में इनके बीच में लाए जिसे इनको आर्थिक सुरक्षा और महंगाई से मुक्ति का भरोसा लगा और इन जनकल्यानकारी योजनाओं को ये लोग बंद कराने के नियत से हाई कोर्ट तक एक साजिस के तक गए ये यहां की जनता को नहीं भाया आओ और एक मुद्धा मैंने देखा विधान सभा सतर के दवरान जिस तरह से भाजपा के लोग जनता के मुद्धों को चर्चा होने से बाधित पहुचाए देथे, वो इसे सभी विधाएउं को विधान को बाहर का रास्ता दिखाने का का म किया और यहां संदेज दिया है कि विधान सभा सदन जनता के लिए है अपना ताकत और उबाल को दिखाने cerca नहीं होता होता है इस बात का संदेश उन सभी जो सदन में बिरोध करने और बाधित करने वाले बिधायकों को बाहर करास्ता दिखा कर एक अच्छा संदेश दिया है लोगतंतर के लिए यह सबसे बड़ा जीत है कर दो जीत है